रुक जाओ नहीं तो गोली बार दूगा, रुक जाओ अब ये रोने का ड्रामा मत करो तुम भी तो बुनियाद परस्ति ही चाहती थी देखा आप क्या हुआ? कहां से निकाल रहे हो ये सब? सुनो, ये तुमारे लिए न महरम है इधन न जाओ चलो उपर मेरी लिए न महरम तुम्हारे लिए देखते हैं इस काम के पीछे कौन है? कुद्रत कमांडर कैमरे से कुछ नहीं मिला कमसकम ये तो पता चल गया कि उन्हों ने किया है ऐसा नहीं हो सकता सुहेला क्या करें? एडम को कॉल करे? इस तरहां बात बढ़ जाएगी पुलिस पकड़ लेगी बेगुना लोग इसमें फस जाएंगे मासूम लोगों की जिन्दकी का सवाल है और हमारे हाथ में कोई सबूत भी नहीं कैमरा किसका है? अगर कहां रास्ते में मिला है तो मुझरिम समझेंगे सोचो पर हम ही भसेंगे लेकिन डेनिस की जिन्दकी खत्रे में है क्या करें कुछ समझ नहीं आ रही सुनो मेरी बात अभी हमें कोई रास्ता नहीं मिल रहा हम हर चीज़ को अब्सर्व करेंगे कोई ना कोई रास्ता नजर आ ही जाएगा अलिफ उससे मुहबत करती हो ना तुम देखो और मैं तुमसे ये पूछने ही रही हूँ अलिफ मुझे ये बात पता है उसने जूट बोला मुझसे चाहे कुछ भी हो नियत अच्छी थी दिल साफ था तुमको कैसे पता नाराज मत होना मैंने मैसिज पढ़े हैं तुम्हारे सुहेला मेरे ख्याल में पढ़ना तुम भी जरूर मैं अलिफ को बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ इतना के सो भी नहीं पा रहा अगर सो नहीं रहे तो मुझे कॉल करो इस्तंबूल एलिफ और मैं बहुत बहुत अच्छा दिन है लेकिन मैं उदास बहुत अंदर से के वो मेरे मरने की वज़ा से मेरे साथ है पहुत अच्छा दिन है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तेनस, पेठे, मैं टुन हूआ में तुन्दूंगा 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 में तुन्दूंगा तुन्दूंगा कुदूच साहब अब डेनिस का क्या अंजाम होगा इन फ्यूजर यही इसका अंजाम है वो तन्जीम वालों को बहुत पसंद करता है देखा ले गए उसे फजूल बाते मत करो बच्चे की जिन्दगी को खत्रे में डाल दिया उस रेक्टर के लिए इन्शालाब कुछ नहीं होगा उसे अमी डिनीज मेरे लिए मंगनी की रात ही मर गया था तो अब फिर मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता वो मरे या जीए मैं उदास नहीं सही कहती हो कुछ नहीं होगा मैं भी उदास नहीं हूँगा क्या क्या पता है क्या तुम्हे क्या लगता है क्या ये बहादुरी गद्दारी को साफ कर सकती है इंजवेगम क्मांडर, यह आपका अख़पार क्या हुआ? कोई बैड नियूस? इस्तंबोल मरकज युनियोस्टिपर हमला करने वाले सरबरा टेनर बेरन का तालुक असल में तन्जीम से निकला है यह बात हुकुमत के लिए खत्रे का बाइस हो सकती है क्या? कुछ अर्सा पहले हकुमत के खिलाफ होने वाले बुनियात प्रस्ती में भी तन्जीम का ही हाथ माना जा रहा है मुल्क के इन मुझूदा हालात की जिम्मेदार यही तन्जीम है जैसे हमें कोई और काम है यह नहीं हमारा काम जैसे इनके बीच आकर खेलने का ही रह गया क्या? तो अब क्या यह चाहते हैं? क्या मतलब क्या होगा? एक पी जवान अगर मिला तो उसकी लाश मिलेगी और क्या होगा भला? यह तो बहुत सिरियस मामला है एनिवे, अब आप लोग नाचता करें हलो अखबार में जो खबर है उसकी तरदीद करो और आइंदा मुझसे पूशे बगार कभी खबर नहीं चापना और याद रहे के दोबारा इस तरह की गलेती करने की कोई गुंजाश नहीं, समझे? जो कहा है उस पर अमल करो हाँ बहलो कमांडर आपको तंग किया घुसाना कीजेगा मेरे लावा आप किसी को कॉल ना करें इसलिए फून किया इसलिए कॉल कार रहा हूँ मैं क्या हुआ कुछ हुआ है? हम जिस घर में रहते हैं वहां बहुत सारे लोग है इस आदमी को चुपाना मुश्किल है कल रात इसने भागने की कोशिश की और बाद में हमने उसी सजा भी दी लेकिन हमें लगता है कि हम जादे देर इसको नहीं चुपा सकते बिल्कुल क्या करना है बताता हूँ तुमें अब तुम ऐसा करो के कुछ वीडियोज और कुछ जरूरी तसावीर निकालोगे और फॉरण उन्हें प्रेस में बहिज़ दोगे और इस सब के बाद फिर क्या करना है यह सब मैं बाद में तुम्हें तफसील से बता दूँगा सुना तुमने हाँ एक तो पहले ही हमारे सर पर शक्के बादल चाये वे हैं एक भी लमा जाय किये बगएर अपना काम खत्म करो कमांडर साहब कि इसके बाद भी उसको चुपाया रखना है तुम इस अंजीम का हिस्सा नहीं हो हां तुमने क्या करना है तुम नहीं जानते हो अगर नहीं जानते हो तो जया से पूछ लो वो तुम्हें बता देगा आखिर तुम हो कौन आखिर तुम चाहते क्या हो तुम्हारे कमांडर कोन है और वह कमीना जिया के तर है उसे मेरे पास लेकर आओ जिया नहीं मैं उसका सिलाम लेकर आया हूँ उठाओ इसे ये क्या काम है बहुत अच्छा प्लान बता रहा हूँ तुम्हे ये प्लान इबराहीम की रहाई का है क्या डैनिस के बतले इबराहीम एड़ोकेट को मांगा जाएगा तो छोड़ देंगे फिर बिल्कुल भी नहीं तमाम काम मुकमल है डैनिस का क्या होगा क्या ख्याल है यकीनां जिया का भी हाथ है इस काम में देखो देखो बैट खोला है कैमरा दे रही है वो अल्लाह किस काम में फस चुके हैं हम यूनिवर्स्टी से निकलने के बाद घाजी उस्ताद की घर आ जाना ये क्या है क्या मतलब है तुमारा क्या मैं अकेला ही काम करूँगा तुम भी मदद करोगी इसके लिए कुछ मीटिंग्स भी की जाएंगी नहीं आई तो हाथ तोड़ दिये जाएंगे समझ गई ना जरूर आ जाओंगी अगर तुम नहीं आई तो हम आ जाएंगे उसाथ चाहे पिये क्या उसी बत है तीन इनसान रहते हैं इस घर में सुबह तक ना खुछ सुए ना मुझे सुने दिया बाबा हाँ ये तस्वीर देखी आपने अभी तो मैं नीद में हूँ क्या दिखा रही हो दिखाओ क्या है अख़बार में इस तस्वीर में जो आद्मी है ये किसी से मिलता है बाबा क्या अपने देखा है ऐसे गोन है ये लड़की पता नहीं क्या पता तुम्हारे पास आने वालों में से कोई हो पागलों वाली बाते मत करो लिए मेरा क्या खाम हो गए इन आद्मियों के साथ नहीं नहीं मैंने देखा है उस आदमी को कुछ दिन पहले लेकिन नहीं बताऊंगी जब मिलेगा फिर बताऊंगी कहां चली इनिवर्सिती तुमने कहां चुटी है पुराने नोट्स है कुछ वो लेने जा रहे हैं यह तुफान आखिर में तुम्हें निकल जाएगा कमांडर खबर की वाएसे परिशान हूं क्या बेवनियत खबर रही है मैं इस वक्त अपने बेटे के वारे में सोच रहा हूं मैं बस उसको सही स्लामत वापिस देखना चाहता हूँ अकिकत यहां है टीम बेजिए और तमाम मीडिया भी निकल आये हाँ देखना और सच बहुत जल तुम्हारे सामने आहीं जाएगा यह लोग यह कुछ तस्वीरे हैं और हाँ आफिसर बोलने से पहले इन तस्वीरों को वह और से देख लो यह वक्त बहुत मुच्किल है अल्ला तुम्हे सबर दे तुम्हे सब मेरा पिछा दर रहे हो नो, हम क्यों करेंगे तुम्हारा पिछा तुम्हे कहा था नोट्स लेने हैं तो तुम लोग जाके ले आओ ठीक है, ले आते हैं चाए पीते हैं, कोई जल्दी नहीं है हाँ, कोई जल्दी नहीं है यूनिवरस्टी में पसादी आ गए कहा है तुम लोगों के छुरियां, जन्जीरें और हत्यार चलो आओ लड़कियो भागो मत तुम लोग वापिस मुड़ो और उदर टीवी पड़ देखो तुम क्या कह रही हो? तुम कहा रही हो तुम टेनिस? टेनिस है वो? पुलीस का दावा है कि जल्दी टेनिस को बाजयाब करा लिया जाएगा ये क्या किया? अब्लिक यही समझा जाता रहा कि आफिसर को फसादियों ने इंपार लिया है क्या हाल कर दिया इसका? गवाहों ने वाके की खबर दी है और जो उन पे तेशादूद किया गया उसका बताया पुलीस सारे मौामलात को मदे नज़र रखते वे तफ्टीश का दावरा कार वसी कर रही है पुलीस का दावा है कि जल्दी टेनिस को बाजयाब करा लिया जाएगा ये सब तुम लोगों के वज़ा से हुआ देखो क्या हाल कर दिया है उसका अब तुम सब लोग खुश हो बस करो अगर ज़रूरत पढ़ी तो मैं डेनिस के लिए अपनी जान भी दे दूगी तो दो अपनी जान जाकर बजाओ उसे वैसे भी तुम्हारी किसी को कोई ज़रूरत नहीं दफाओ हो जाओ तुम लोग यहां से मैं तुम लोगों से कोई बात नहीं करना चाहती सुहेला मैं खुद को मुश्कल से रोक पा रही हूँ तुम ठेरो ज़रा मैं जाकर अभी बताती उस लड़की को कि डेनिस के दर है मैं समझ गई वो क्या करना चाहती है तुमसे जादा तो मुझे गुस्सा आ रहा है उस बेवकूफ लड़की पर अभी तुड़ा सबर करना होगा हमें क्या हाल कर दिया उसका सुहेला शुकर है अभी मारा नहीं उसे यकीन करो वो लड़की ही हमें वहां तक लेकर जाएगी सही सलामन ढूंड लेंगे डेनिस को सुहेला मैं मैं नहीं बता सकती मैं उसको खुद से भी जादा अलफ हैस चुप कर जाओ संचाँ बता सकती हर जगा बस टेनिस ही है क्या कर दिया है मेरे बेटे के साथ शिनायद देखो यही पर क्यों हो तुम अभी तक क्यों नहीं जाके ढून रहे हो टेनिस को यहां कोई भी नहीं है जो तुम्हारी मदद कर सके अल्ला यह क्या चीज है जो मेरे बेटे को मौत के मुँँ में ले जा रही है संजार कैसे कैसे बाप हो तुम जो अपने बेटे को मौत के मुँँ में दखेल रहे हो कोई ऐसे भी करते है अपने बच्चों के साथ संजार क्या तुमें अपना बेटा अजीज नहीं है बताओ शनाए तुम कुछ भी नहीं जानती हो मैं जानने भी नहीं जाती हूँ मेरा बेटा मेरे पास लेकिया हो लाओ मुझे नहीं पता मेरा बेटा लाओ शनाए ठीक है ठीक है मेरा बेटा लाओ ठीक है आराम करो ठीक है मेरा बेटा लाओ फिकर ना करो, सब ठीक हो जाएगा सबर करें मैं अपने बेटे को लेकर आऊँगा चाहे जान क्यों ना देनी पर जाए अला अला नहीं भई, मैं नहीं जानती हूँ बस करो, साथ तारीख अखबार है ये दुपहर के बाद औरतों की मीटिंग है उठो मेरी मदद करो, मुझे क्या, तुम खुद करो ये लड़की भी नहीं सुनती मेरी बात खुशामदीद, कैसे हैं आप? ठीक हूँ मैं, बैठिये शुक्रिया जनाब आपने कोई जरूरी बात करनी थी, वो क्या है? बात इबराहीम के हवाले से बहुत कम दिन है उसकी सजा के पूरे होने में और इस हालत में बात करना भी मुनासिव नहीं है उसे ज्यादा दिन जेल में नहीं रख सकते फाइल चाहिए आपने वकील इबराहीम के जर्म के इर्तकाब के बारे में तो सुना होगा गालेबन किस जर्म का इर्तकाब? तुम नहीं जानते कि युनिवस्टी पर हमला हुआ है एक फोजी को अगवा किया गया है आपने नहीं सुना? उस मरकज युनिवस्टी की बात कर रहे हैं मेरी बात सुनी मेरे ख्याल से तो आप जाकर दुपहर की खबरे देखिए आपके तमाम सवालों के जवाब उदर से मिल जाएंगे देखो आज तक ना तो बहतान से पैगंबर बचे हैं और ना ही पैगंबर के रास्ते पर चलने वाले लोग बचे हैं जैसे फिरौन ने हजरत मुसा के लिए मिसर के लोगों को अपने जल्म और बर्बरियत के जोर पर अबादत से रोका जैसे हजरत अबराहीम ने लोगों से कहा के जाओ भोलो अपने खुदाओं से के इस बिमार को सेहत याब करें हता के यहां तक बहतान साथ आस्मानों से लेकर जमीन तक को हिला कर रख देता है बहतान से ही लोगों की जिंदगीया और उनके घर तबाह हो जाते हैं हमारे नभी सलल्लाह लेह वाले वसल्लम ने इन सब तोहमतों को रद कर दिया और तोहमत लगाने से ममानित फर्माई हर दफ़ा ही हक के खिलाफ बहावत की गई है लेकिन या मेरे रब तो हमें जाहिल और बहतान लगाने वाले लोगों से महफूस फर्मा और ऐसे इंसानों से बचा जो बहतान लगाते हैं महफूस फर्मा बाइजन टीवी देखे जरा आवाज खलो जरा बाइजन जानते हैं कि आप इसाथ भी को कौन है ये मैं जानता हूं इन्हें बहुत अच्छी तरह जानता हूं ये लोग छूट से गुना से हिसाब से और आखरत से बेख़फ लोग हैं ये बिलकुल बेलगाम है मुझे लिए बुगैर किधर क्या चाहते हों मुस्से मैंने कहा था मुझे कुछ नहीं पता जूट मत बोलना वर्ना मुझे ये पता है कि तुम भी इस काम में शामिल हो मुझे अभी मेरे बेटे के पास लेचाओ नहीं तो नहीं तो गोली मार कर भेचा निकाल दूँगा जलो जल्दी जल्दी गाड़ी चलाओ जल्दी देखते हैं यह में कहा लेकर जाती है इंशालला डेनिस के पास लेकर जाएगी मैं आपर देखकर आती हूँ टॉयलेट को देखने के लिए आये है क्या ये लोग वो ये तो वही आदमी है बाबा अल्ला एक तो तुम्हारी आवाद अपनी मा पर गई है बिलकुल उस आदमी का पता चल किया है मुझको बाबा कौन सा आदमी वो अखबार पहला आदमी जो स्कूल से अगवा हुआ था हाँ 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 वही इस वक्त हमारे घर में है वो आदमी यहां आया था उसकी आँखों पर पट्टी बन दी थी और वो वही ओफिसर है ये तुम क्या कह रही हो हमारे घर में दैशतकर्दों ने पना ली हुई है मैं बता रही हूँ आओ दैशतकर्द कौन है बेटा आए हम चल कर देखते हैं आजाएं बाबा गुमरू उत्र है जाहिर है पहले भी इसकी वज़ा से ये सब कुछ हुआ है चले उठे चले उठे आए ना बाबा मेरी बात मानने आए ना चले उठे भी मानने मेरी बात हलो क्या तुम आ रहे है यो सुनो मैं रास्ते में हूँ अभी थोड़ी देर में आता हूँ मैं तुम इस आदमी को तयार रखना कमांडर का हुकम है ये ठीक है देखो कोई भी गलती मत करना समझ गए न इसके पर कपड़ा डालो जिया आ रहा है रुको लड़की आए मेरे लाओ ये तो आफीसर है तुम लोग क्या कर रहो यहाँ तुम लोग मुझे दोखा देने के कोशिश कर रहे हो तुम ने तो कहा था ये बीमार है लेकिन खुद क्या कर रहे हो इसके साथ निकलो यहाँ से निकलो खुलिया मेरा फॉन ले क्या हो ज़रा पुलीस को कॉल करता हूँ मैं उस्ताद इतना गुसा ना करो तुम मैं आपको समझाता हूँ अब मेरे साथ आए क्यों जाओ मैं तुमारे साथ क्या करोगो मेरे साथ अल्लाः यल्माज उस्ताद आपका क्या काम है इधर? कौन है ये? मुझे में वकूफ पनाने की कुशिश कर रही हूँ बताओ कौन है ये? दैशतगर्दों को पना दे रही हो तुम मैं देखता हूँ तुम कैसे मेरी नजरों को धोका देती हो, मैं देखता हूँ उस्ताद, आए मैं आपको समझाती हूँ, आप सुने तो सही उसके बाद जो हुकमा आपका खुलिया बेटी आओ, तुम भी आओ, जल्दी उस्ताद, चले हैं, जल्दी चले, जल्दी देख ले तो मैंने चलो, जल्दी करो तुम लोग उस्ताद, ये लोग दीन के लिए जिहाद कर रहे हैं, देखा कुछ आपने? ठीक है पर, उससे तुम्हारा क्या तालुक है? मेरा तालुक नहीं है कोई, लेकिन आपका है, ये लोग आपके पास हैं उस्ताद, कह रहे हैं के, यल्माज उस्ताद के लावा हमें कोई कबूल नहीं करेगा, उस्ताद आप देख रहे हो ना? लड़कियों के सकार फटा रहे हैं, दीनिमान हाथों से जा रहा है, हमारे कुरान पाक को हाथों से ले रही है ऐसा है क्या? ऐसा ही है, जन्नत में सबसे पहले कौन होगा भला? आप जैसे लोग होंगे इस वक्त मदाखलत के खिलाफ बच्चों की कौन मदद करेगा? आप जैसे उस्ताद मदद करेंगे उस्ताद, अपने घर से ना निकलो अगर निकलोगे, तो तुम्हें भी मार देंगे तौबा बिस्मिल्ला क्या? क्या सोच रहे हैं? उन बच्चों को एक ही चीज़ आती है या तो मरना, नहीं तो फिर जीना अब फैसला कर लें, या तो इस काम में उनकी मदद करेंगे या फिर अपनी कबर की तयारी अकेले नहीं होंगे आप, और लोग भी होंगे मैं, आपकी, बेटी, हम सब भी होंगे आपके साथ अल्ला, अल्ला, अल्ला कुर्बान जाओ ये मुझे पर क्या वक्त आ गया? मैं जाके सोचते हूँ ये क्या होने वाला है हमारे साथ? अल्ला माफी भाबा, पुलीश मैं सब कुछ समाझ गया auria, auria, auria बेटीझेखो मुझे पता चलगा auria वो लोग कहाँ से आ इस पता चलगा, मुझे वो किस के बदे है चलो auria बेटा, चलो आपकी साथ चलो और秩ा चलो ँणा चलो शबश की पेटी़ Utah कर दो कर दो कर दो कर दो यह कहां जा रही है नहीं नहीं देखा तुम चलो जलबी उसे फिर कॉल करो वो जानते हैं कि इंतजार में हूँ मैं मैंने कहा ना कॉल करो आ गए वो देखो कोई भी गलती मत करना तुम रुको क्या मैं भी याओं नहीं मैं केला लेके जाओंगा यही ओर्डर है बेठो यहाँ अब इसे खोलो थोड़ा आगे चल कर मुझ खोले ना हाई बाबा हाँ आतमी को कहीं और लेके जा रही है बेठा इतरा इतरा बैठ मेरे पास देखो बेठा एक बात बेरी तुम अपने दिमाग में बिटालो ना ही हमने कोई देखा है ना ही कोई सुना है हमारी जिमेदारी खाने पीने की हद तक थी बस अब तुमने यहां से हिलना नहीं है उस तरफ पीने जाना तुमने उधर किया देख रही हो बताओ इधर क्या कर रही है यह तुम्हारे बाबा का घर है एलिफ ठीक है यहां तक आगे काफी है अब ध्यान रखो जल्दी ठीक है बेटा ठीक है सब गुजर गया तुमको बचा लिया गुजर गया ठीक है बेटा गुजर गया यह क्या किया तुमने पहले यह बताओ तुमने क्या किया हम सिर्फ तुम्हारी वज़ा से आये थे वहां आखिर तुम चाहते क्या हो अगर ना करूं तो तुमसे जो कहा था वो क्यों नहीं किया और अब हम क्या जवाब देंगे अपने लीडर को मैं खुल नहीं करूँगा नहीं करूँगा अगर नहीं किया तो मैं जान से मार दूँगा आप बच कैसे गए? मैं बेवकुफ नहीं हूँ त्यारी के साथ आया था फिर मुझे क्यों नहीं जान से मार रहे हूँ? क्योंकि अपनी जान बचाने का रास्ता भी चाहिए मुझे और तुम मेरी मदद करोगे और अब तुम मुझे सच पताओगे बोलो कहा है डैनिस? मुझे नहीं पता उसे बहुत पहले ही कहीं ले गथे इसे मालूम है न वो कहां है? मैं अंदर जा रही हूँ एलिफ ये क्या कर रही हो? अंदर घर में क्या हो रहा है? हमें कुछ नहीं मालूम उस्ताद तो घर नहीं है वो मुलाना मेरे बाबा है मुझे उनसे जरूर मिलना है हट ये कहा है वो लड़की? किस लड़की की बात कर रही हो? सेराब! रुको! रुको यहाँ! वहाँ बहाँ जा रही हो तुम! रुको! सेराब! देखो मैंने तुम्हे तावेज दिया था तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी तुम इसका फिकर न करो एलिफ? आपा? आप जिन्दा है? तुम यहाँ? जब तुम मैंने कहा था कि तुम यहाँ नहीं आओगी तो क्या लेने आई हो यहाँ? क्या तुम भी तावीज लेने आई हो? यह क्या खेह रही हो? डेनिस कहा है बताओ मुझे उसे यही चुपा रखा है ना? डेनिस? डेनिस कोन है? हाँ? सेराब बताओ मुझे कहा है डेनिस? तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया यह शक्स मॉल वी है और मैं इनसे दुआ करवाने आई हूँ जूट मत बोलो सेराब हमने तुम्हारा पीछा किया तुम्हारे बैग में जो कैमरा था उसमें हमने सब खुद देखा डेनिस यही है, आउ आप खामूश क्यों है अस्ताद, रोके इने एलिव एलिव, रुखो, एलिव एलिव, एलिव, एलिव रुको, क्या का रही हो चोने एलिव झाल झाल हेलो मेरी बात सुनो मेरा पीछा किया है उसमें अभी यही है वो इन्हें कुछ मालूम तो नहीं हुआ कुछ पिने है तुम अपना काम पूरा करो अब क्या करेंगे क्या करेंगे उसे मार डालेंगे हाँ पहले मैं शरीफ से पूछता हूँ जिया ने कमांडर को मार दिया है या नहीं अभी मालूम करता हूँ जल्दी बताओ कहो है मेरा बिटा अगर यह मर गया तो तो उसका पता कैसे लगेगा फोन उठाओ कोई चलाकी मत करना तुम सुनो अगर कोई उस्यारी की तुमने माफ नहीं करूँगा समझे तुम कहां हो तुम लोग जंगल में हूँ मैं लाश को ठकाने लगा रहा हूँ ये क्या नहीं काम हो गया पकड़का रखो इसे अभी थोड़ी देर में तुम्हें तुम्हारे पाप के पास भेज़तेंगे ये पुछो कहां है तुम इस वक्त कहां हो हाइवे पर जो जंगल है हम लोग वहां जा रहे हैं तुम लोग भी वहीं आजाओ कहां जा रहे हैं बताओ मुझे हाइवे के पास वाले जंगल में ठीक है शुक्रिया तुम्हारा काम अब खतम हो गया मेरे दोस्त तुम्हें भी मरना होगा बाबा प्लीज अगर आपने कुछ देखाया है या जानते हैं तो मुझे बताएं वो लड़की हमारे होस्टल में रहती है मुझे उस पर शक था इसलिए हमने उसका पीछा किया लेकिन सामने आप आगए और ये मौलवी का भेज क्यों मनाया हुआ है आपने अरे बेटी इनसान को दीन के कामों के इलावा और का सकून मिल सकता है देखो तुम मुझे पर शक कर रही हो मुझे बहुत तकलीफ हुई है बेटी दौाओं में बहुत असर होता है अगर मेरी दौा से किसी को शिफा मिल जाती है तो मेरा क्या जाता है इसमें ये कैसे हो सकता है बाबा थोड़ा पढ़ कर मौलवी कैसे हो सकता है तुम गलत कह रही हो बहुत असर है इनकी दौाओं में ही हाँ तुम होश में तो हो हुलिया तो फिर आप अपने लिए इबादत और दौाएं करें लेकिन इनसानों को इस तरह से धोका देना बुरी बात है खामोश हो जाओ तुम मौलवी साब को धोके बास कहोगी गुना है ये अल्ला तुमें सजा देगा कहीं ये औरत तो नहीं आपसे ये सब करवा रही अम्मी को भी आपने इसलिए निकाल दिया यकीनन ये ही औरत धोके बास है क्या मतलब बाबा देखें जो कुछ भी हुआ वो सब भूल जाएं पहले की तरह साथ रहते हैं आपका यहां रहना कोई अच्छी बात है क्या मॉल्वी साब की वापसी अब मुश्किल है अब ये सीधे रास्ते पे चल पड़े हैं अगर ये चाहें भी तो वापस नहीं हो सकते अब तो इनके हसारों मुरीद हैं जल्दी टीवी पर भी आ जाएंगे ताकि सबको मालूम हो जाएं क्या हाँ ताकि पूरा मुल्क मॉल्वी साब को जान सके ये हमारे आपनी है अरे ये तो ज्या है धोका दिया इसने हमें उसने देख लिया है गाड़ी रोग दो किना ने पर लगाओ गाड़ी ये किना ने पर लुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कुछ दो दूटो už सू खू कर दो दोड़ाई प्रावा प्रेडानिशहू मज़े तूमारी मदद की ज़रूरत है मुझे तूमारे लवा किसी और पर रोसा नहीं है क्या हूं एग्जैम नहीं देंगे अगर एग्जैम देने है तो सर खोलके जाओ आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते ये ने ओर्डर आया है क्या हम जान सकती है कि ये ओर्डर किसने लिया है मेरा ओर्डर है